जुहान को स्कूल जाने का ना? बाद में? नहीं बेटा, अभी स्कूल जाएंगे। अभी कितनी छुट्टी हो गई ना। आज जोहान को स्कूल जाने का बिल्कुल भी दिल नहीं कर रहा था, लेकिन मैं भी उसकी माँ हूँ, मैंने भी इसको जो है ना उठाया, जल्दी जल्दी फ्रेश करवाया, नाश्ता वगैरह करवाया, उसके बाद फिर उसका होमवर्क बाकी था वो भी करवाया और अभी बस इसको रेडी कर दिया है, तो अभी इसको लेके जाऊँगी स्कूल में, छोड़ दूँगी। और इसका टिफ़िन तो मैंने इसके साथ दे दिया है, बस सारा का टिफ़िन देना बाकी है। सारा को मैंने टिफ़िन बॉक्स, अ, इसलिए साथ में नहीं दिया क्योंकि उसको सैंडविच देना है मुझे और वो गर्म रहा ना तो ही अच्छा लगता है और इसकी रिसेस, अ, कुछ टाइम बाद होती है, तो फिर मैंने सोचा कि रिसेस होने से पहले पहले ही जो है ना मैं इसको सैंडविच बना के दे दूँगी, मतलब कि वही सैंडविच बनाऊँगी और उसका टिफ़िन बॉक्स जो है ना उसका स्कूल में दे आऊँगी। जैसा कि आपको पता है स्कूल ज़्यादा दूर नहीं है, पास में ही है, तो फिर मेरे को बहुत ईजी हो जाता है कि मैं फटाफट से जो है ना चली जाती हूँ और घर पर आ भी जाती हूँ। तो दोनों बच्चों की मेरी स्कूल पास में ही है और एक ही स्कूल में दोनों पढ़ते हैं। तो बस सिंपल सा ही सैंडविच बनाऊंगी, मेरी बेटी को तरकारी वगैरह डाल के बनाऊंगी, वो बिल्कुल पसंद नहीं है, तो बस चीज़ डाल दिया है और इसको जो है ना अभी तवे पे सेक लूँगी। थोड़ा थोड़ा सा घी मैंने इस पे अप्लाई करके और फिर इसको सेकना है। और बस। अच्छा, मैंने घी नहीं, मैंने ना बटर डाला था, हाँ बटर, घी नहीं डाला था। घी डालूंगी तो फिर वो क्या होता है, जम जाता है, तो बच्चों को पसंद नहीं आता है। तो बस मैंने इसको फॉल पेपर में डाल दिया है और इसको अच्छे से रैप करके मैं इसको टिफ़िन बॉक्स में दे दूँगी। मैं और इसके डैडी भी जो है ना सैंडविच खाने वाले, लेकिन हाँ सैंडविच में ना मैं कुछ वेजिटेबल्स ऐड करूँगी। तो मैंने अंडा जो है ना बॉईल कर लिया था, अंडा और आलू, और बस साथ में मैंने टमाटर प्याज भी कट कर लिए। अच्छा, ये जो आलू देख रहे हो ना आप कच्चे कटे हुए स्लाइस में, तो ये इसके जो है ना मैं पकोड़े बनाने वाली हूँ। ये अम्मी के लिए बनाऊँगी क्योंकि मेरे अम्मी जो है ना सैंडविच उनको खाना नहीं पसंद है, तो बस अम्मी के लिए पकोड़े फ्राई होंगे। तो मैं सोच रही हूँ कि सबसे पहले अम्मी को ही फ्राई करके दूँ क्योंकि उसके डैडी थोड़ा लेट खाएंगे सैंडविच। तो बस मैंने चॉपिंग वॉपिंग सब कर ली हूँ, जब वो उठते हैं तो फिर उनके लिए सैंडविच भी, भी मैं बना के दे दूँगी। तो तब तक क्या होगा ना कि अम्मी और मैं यहाँ पे नाश्ता करेंगे। भाई पकौड़े मुझे पसंद है, तो बस फिर मैंने ग्रीन चटनी से सर्व किए। और हम लोग जो है ना बिग बॉस देख रहे थे, तो बिग बॉस का जो है ना ये 44 एपिसोड है शायद से, तो बहुत इमोशनल, अ, वीकेंड था ये और इतना दुख हो रहा था ना मेरे को, पता नहीं क्यों, अ, शायद इसलिए क्योंकि, अ, इस वीकेंड के वार पे ना सब लोग रो रहे थे और अम्मी ने भी देखे खाते खाते छोड़ दिए <laughs> क्योंकि अम्मी भी देखते ही रह गए कि कैसा रोते, क्योंकि अम्मी बिग बॉस देखते नहीं है। अब मैं देख रही हूँ जब से अम्मी भी देखने में इंटरेस्ट ले रहे। तो ये देखिए भाई, ये घर का एक कंटेस्टेंट था, लेकिन ये आउट हो चुका है, तो बहुत रो रहा है बेचारा। तो चलिए यहाँ पर बनाते हैं सैंडविच। तो मैंने ना, अ, ब्रेड की जो कॉर्नर होती है वो सब निकाल ली थी और इस पर बटर लगाया मैंने, और ग्रीन चटनी तो मैंने बना ली थी, पुदीने वाली चटनी।
और बस इसको अच्छे से फैला लो और उसके बाद सारी वेजिटेबल्स कटी हुई इस पर ऐड कर लो। तो मैं ना प्याज ऐसे अक्खी अक्खी नहीं रख रही हूँ मतलब ऐसी गोल गोल स्लाइस में कटी हुई है, लेकिन ना ऐसी तोड़ तोड़ के रख रही थी क्योंकि बहुत प्याज प्याज हो जाएँगी सैंडविच में तो अच्छी नहीं लगती है। तो बस फिर अंडा, आलू, टमाटर ये सब स्टेप बाय स्टेप रख रही हूँ। मैंने शायद पहले भी बनाया था और आपसे शेयर किया था और बहुत सिंपल सा सैंडविच है भाई, सब बनाते ही होंगे ऐसी, लेकिन क्या है ना कि जो मेरे व्यूवर्स है ना वो मेरी वीडियो देखते हैं ना तो मुझे बोलते हैं कि आप जो भी बनाए ना तो प्लीज़ रेसिपी के साथ शेयर करें, तरीके से शेयर करें। तो बस इसके लिए मेरे को अच्छा नहीं लगता, तो मैंने सोची कि अब चले जो भी हो मैं आपसे शेयर करूँगी। तो बस ये सैंडविच तैयार है। खाने में बनाने जा रही हूँ मसूर का पुलाव, आलू डाल के बनाऊँगी, तो इसकी भी रेसिपी शेयर करूँगी। और यहाँ पर देखिए सारे सामान ही मैंने निकाल लिए, तो step by step recipe share करती हूँ। वैसे मैंने पहले भी मसूर का पुलाव बनाया तो शेयर किया हुआ है, लेकिन ये न्यू न्यू जो व्यूवर्स है ना उनके लिए ये रेसिपी है। तो ना मैंने यहाँ पर देखिए तेल में शाहजीरा, तेज़ पत्ता एंड प्याज डाल दी थी और आलू भी डाल दिए। इनको सबको साथ में ही मैं फ्राई कर रही हूँ और साथ में कड़ी लीव्स भी डाल दिए मैंने। और ये ना हरा मसाला है जिसमें मैंने अदरक लहसुन, खड़े गरम मसाले एंड हरी मिर्ची पीस ली थी। और साथ में टमाटर भी अच्छे खासे डाले मैंने, तीन तीन टमाटर डाले चॉप किए हुए। और मसूर की दाल ना मैंने एक कप भर के ली थी और उसको ना भिगोने के लिए रखी थी। उसके बाद फिर मैंने कटी हुई धनिया भी इसमें ऐड कर ली। धनिया पाउडर डाल दो, लाल मिर्ची पाउडर डाल दो, हल्दी डाल दो, कस्तूरी मेथी डाल दो और इसको बहुत अच्छे से भूनो मसालों को। और बस तेल दे के पूरा सेपरेट हो चुका है। तो मैंने इसमें ना टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाला है और अभी पानी डाल दूँगी चावलों के हिसाब से। टेस्ट करना भी ज़रूरी है। तो भाई एकदम सब कुछ परफेक्ट था। उसके बाद फिर मैंने चावल इसमें धो के डाल दिए और इसको मिक्स कर लो। इसको ना अभी दम दे दो, मतलब जब तक ये पके तब तक। डस्टबिन भी जो है ना मुझे आज क्लीन करना था, हफ्ते में दो बार करती हूँ। सो फाइनली फिर मैंने डस्टबिन भी आज क्लीन कर दिया। ये देखिए बहुत अच्छे से अब इसमें शॉपर डाल दूँगी। और ये देखिए जो मसूर का पुलाव जो है ना ये दम हो चुका है और बहुत ही यम्मी बना हुआ है और एकदम गरम गरम खाओ ना तो फिर बहुत मज़ा आ जाता है। सलाद ले लो उसके साथ खाने को तो फिर बस पूछो ही मत, बहुत मस्त लगता है मसूर का पुलाव। तो बस हेल्पर आ गई थी मेरी और यहाँ पर ना मैंने फ्रिज हटाया था, फ्रिज के पीछे का आज मैंने क्लीन किया हुआ है। बहुत डस्ट जमा हो गई थी और जाले वगैरह बहुत हो गए थे, तो मैंने सब झाड़ वाड़ के उनको दिया, फिर उन्होंने पोछा लगा दिए थे। और माशाल्लाह ये हेल्पर जो है ना अच्छी है, बहुत अच्छे से काम करती है। तो मैं नहीं चाहूँगी कि ये मेरा घर कभी छोड़े या फिर कभी मेरे घर घर आने से कभी मना करे या मेरे काम को मना करे। वैसे तो चार पाँच साल हो गए इन्हें आकर मेरे वहाँ काम करने को, अब देखते हैं आगे क्या होता है। तो चलिए खाना खाते हैं, दस्तरखान लगा दिया, हम लोग सब बैठ चुके हैं। और ये देखिए पतीला इतना गर्म था, गरम गरम ही मैंने उठा लिया। एंड मेरे व्यूवर्स आप सब भी आ जाए खाने के लिए और इंशाल्लाह फिर मिलेंगे। अपना ख्याल रखें, दुआ में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।